आप सभी लोगों ने हाल ही में देखा होगा कि छह भारतीय स्थलों को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची या फिर इसे आप लोग अस्थायी सूची भी कहते हैं, इसमें जोड़ा गया है। और इसकी सिफारिश कौन करता है तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए, जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है ना, ये संतुति यानी कि इसकी सिफारिश करता है। और इसके बाद क्या होगा कि एक साल तक ये अस्थायी या संभावित सूची में ही रहेंगे। उसके आगे क्या होगा कि भारत सरकार के द्वारा इन्हें यूनेस्को की जो फाइल होती है उसमें भेजा जाएगा और उसके बाद अगर अनुमति मिल जाती है तो स्थायी सूची में शामिल हो जाएंगे। और याद रखिए, इन्हें शामिल करने का एक उद्देश्य ये भी रहता है कि आप समझिए कि अगर ये यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल हो जाते हैं और चर्चा में आ जाते हैं तो यहाँ पर्यटन काफ़ी बढ़ जाता है। और आप सभी लोग जानते भी होंगे कि हमारी अर्थव्यवस्था में पर्यटन का भी काफ़ी कुछ महत्व है। आप देखते हैं ना, अब मान लीजिए आप लोग दिल्ली के लाल किले को आप लोग देख लीजिए, आप देखिए कि विदेशों से कई लोग आते हैं देखने के लिए, भारत में भी आप देखते हैं कि कई लोग वहाँ देखने के लिए जाते हैं। तो एक चर्चा का केंद्र बिंदु बन गया है ना, इसीलिए इस तरह के स्थलों को जोड़ा जाता है इसमें, ठीक है। और आपके, आपको यहाँ भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के बारे में भी बता देता हूँ, क्योंकि आप देखते हैं इस तरह के क्वेश्चंस आपके पीटी में हमेशा पूछे जाते हैं। और इसीलिए आप लोगों से कहता भी हूँ, कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, आपको ये अंदाजा हो जाता है कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब आप देखिए कि जो आपके संस्थान है, संगठन है, इनसे हमेशा एक दो क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं। स्टेट PCS हो, फिर सिविल सर्विस हो, या वन डे एग्जाम हो आपका, आपने देखा है वर्ल्ड Bank से आते रहते हैं, आपके यूएन से आते ही रहते हैं। तो इस तरह के सभी संगठनों को आप लोग कवर कर लीजिए, एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिससे हमेशा आपके क्वेश्चंस आएंगे और आते रहे हैं, ठीक है। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी 1861 में, अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। और यूनेस्को की अगर हम बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए, यूनेस्को की स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। अगर इसके मुख्यालय की बात करें तो ये देखिए हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहाँ से आप जाएंगे तो फ्रांस, आप जानते होंगे फ्रांस काफ़ी चर्चा में भी रहता है, राफेल भी हम लोगों ने यहीं से खरीदे थे। तो यहाँ पेरिस में आपको देखने को मिलेगा यूनेस्को का मुख्यालय। और इसका यूनेस्को का गठन करने का मेन उद्देश्य ही यही है कि शिक्षा हो, विज्ञान हो, संस्कृति हो, इन क्षेत्र में बढ़ावा देना और शांति इस तरह से स्थापित करना, ठीक है। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, इससे भी आपके कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। और इन छह स्थलों को मिलाकर अब टोटल संभावित सूची में भारत के स्थल हो गए अड़तालीस। ये स्थायी नहीं है, अस्थायी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें आगे क्या कार्रवाई होगी, इसमें यह एक साल के लिए विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची में रहेंगे। इसके बाद क्या होगा कि सरकार द्वारा यूनेस्को के लिए भेजे जाने वाली अंतिम फाइल में शामिल किए जाने वाले नामों पर निर्णय किया जाएगा और उसके बाद सहमति मिलती है या नहीं मिलती है यूनेस्को निर्धारित करता है। एक क्वेश्चन और आपके दिमाग में बनता है कि आखिर विश्व धरोहर स्थल होते क्या है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि विश्व धरोहर स्थल या विश्व विरासत स्थल को अंतर्राष्ट्रीय महत्व या विशेष सुरक्षा की आवश्यकता वाले प्राकृतिक भी हो सकते हैं, मानव निर्मित भी हो सकते हैं, या फिर आप देखते हैं कि संरचना संरचनाओं के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। और आप समझिए कि इनमें वही स्थानों को एक तरह से शामिल किया जाता है जो किसी खास उद्देश्य से एक तरह से आप कहिए महत्वपूर्ण होते हैं। आप समझिए आप लोग रखवाली या आप लोग उसी वस्तु की सुरक्षा करेंगे ना जिसे आप लोग जरूरी है, जो कोई खास महत्व रखता हो, ठीक है। और इन स्थलों को संयुक्त राष्ट्र यूएन और संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को द्वारा आधिकारिक तौर पर मान्यता प्राप्त होती है। और यूनेस्को विश्व धरोहर के रूप में वर्गीकृत स्थलों को मानवता के लिए महत्वपूर्ण माना मानता है, और क्योंकि इन स्थलों का सांस्कृतिक और भौतिक महत्व भी होता है। और यहाँ संयुक्त राष्ट्र के बारे में भी जान लीजिए, आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। किसकी? संयुक्त राष्ट्र की। अगर इसके मुख्यालय की बात करें तो आप देखेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका, ये है आपका, और यहाँ आपको देखने को मिलेगा इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क, ठीक है, ये भी मालूम होना चाहिए। एक पॉइंट और आप लोग याद रखिए, आपने देखा होगा कि 2017 में कुंभ मेला को अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में शामिल किया गया था। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है। और अमूर्त का मतलब आप जानते हैं कि जिसका भौतिक अस्तित्व ना हो, जिसे आप लोग छूकर महसूस ना कर सकते हो, ठीक है। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए, कई बार क्वेश्चंस बन चुका है कि कुंभ मेला कहाँ कहाँ लगता है। प्रयाग में, इलाहाबाद जिसे प्रयागराज कहते हैं, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक, ठीक है। अगर हम बात करें विश्व विरासत स्थल की, तो यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में विभिन्न क्षेत्रों या वस्तुओं को अंकित किया गया है और यह सूची यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में अपनाई गई और विश्व सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर के संरक्षण से संबंधित कन्वेंशन नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संधि में सन्निहित है। और विश्व विरासत केंद्र वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में हुए कन्वेंशन का सचिवालय है। उन्नीस सौ बहत्तर के बाद ही आप देखेंगे स्थलों को विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया।
और यह पूरे विश्व में उत्कृष्ट सार्वभौमिक मूल्यों के प्राकृतिक और सांस्कृतिक स्थलों के संरक्षण को बढ़ावा देता है। और इसमें आप देखेंगे इस सूची में तीन प्रकार के स्थल शामिल होते हैं आपके। एक तो आप देखेंगे सांस्कृतिक, दूसरा प्राकृतिक और तीसरा होता है मिश्रित। और सांस्कृतिक विरासत की बात करें तो स्थलों में ऐतिहासिक इमारत हो गई, आप देखते हैं हमारे यहाँ जैसे आपने देखा होगा कि आपका लाल किला हो गया और इस तरह के जो भी आपकी इमारतें हैं। फिर या तो आप देखते हैं शहर हो गए स्थल, महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल, स्मारकीय मूर्तिकला, पेंटिंग कार, इन सबको शामिल किया जाता है। अगर हम प्राकृतिक विरासत की बात करें तो ये में उत्कृष्ट पारिस्थितिक और विकासवादी प्रक्रियाओं, अद्वितीय प्राकृतिक घटनाओं, दुर्लभ या फिर आप देखेंगे लुप्तप्राय प्रजातियों के आवास स्थल आदि को शामिल किया जाता है। अगर हम मिश्रित विरासत में बात करें तो इसमें स्थलों में प्राकृतिक और सांस्कृतिक दोनों प्रकार के महत्वपूर्ण तत्व शामिल होते हैं। इसे आप लोग मिश्रित विरासत में शामिल करते हैं। अगर भारत की अभी करंट में बात करें कितने हैं तो यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त कुल 38 विरासत धरोहर स्थल हैं। इसमें आ, आपके 30 तो आपको देखने को मिलेंगे सांस्कृतिक हैं, 7 आप देखेंगे प्राकृतिक हैं और एक है आपका मिश्रित। और इसमें शामिल जयपुर जो शहर है ये सबसे नया है, ठीक है, राजस्थान का। और इनके बारे में हम लोगों ने एक सामान्य जानकारी आपको उपलब्ध करवा दी गई थी। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक फॉर IAS PCS के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डले हुए हैं, तो वहां जाकर आप लोग देखते रहिएगा। 38 को ही आपके शामिल किया गया उन्हें और सभी विस्तार से उनके बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी भी बताई गई है। अगर उनसे क्वेश्चंस पूछता है तो आराम से आप लोग उसे भी सॉल्व कर देंगे। अस्थायी सूची में शामिल छह नए स्थलों के बारे में अगर हम बात करें तो एक तो आपको देखने को मिलेगा सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, ये कहाँ देखने को मिलेगा? मध्य प्रदेश में, एमपी में। यह सरीसृप सहित हिमालयी क्षेत्र की 26 प्रजातियों और नीलगिरी क्षेत्रों में 42 प्रजातियों का घर है और जहां बाघों के लिए आरक्षित सबसे बड़ा क्षेत्र है और बाघों की सबसे बड़ी आबादी पाई जाती है। और मध्य प्रदेश में आप देखते हैं कि टाइगर प्रदेश भी कहते हैं आप लोग इसीलिए, ठीक है। दूसरा आपका शामिल किया गया है वाराणसी के घाट, ये उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। और आपके स्टेट का अगर शामिल है इसमें तो आप लोग याद रखिए, क्योंकि स्टेट PCS और स्टेट में जो भी आपके एग्जाम होते हैं उसमें जरूर पूछने की संभावना रहेगी। एक घाट आप देखेंगे चौदहवीं शताब्दी के हैं, लेकिन अधिकांश का पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण अठारहवीं शताब्दी में मराठा शासकों के सहयोग से किया गया। इन घाटों का हिंदू पौराणिक कथाओं में विशेष रूप से स्नान और हिंदू धार्मिक अनुष्ठानों को संपन्न करने में विशेष महत्व रखते हैं। तो दूसरा आपका वाराणसी के घाट हो गए, जहां से आप देखते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री साहब लोकसभा का चुनाव भी लड़ते हैं और वहां से जीतते भी हैं।
तीसरा आप देखेंगे हायर बेनिकल का महापाषाण स्थल, ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। यह लगभग आप देखेंगे 2800 यानी कि 2800 वर्ष पुराना सबसे बड़ी प्रागैतिहासिक काल महापाषाण बस्तियों में से एक महापाषाणिक स्थल है और जहां कुछ अंत्येष्टि स्मारक अभी भी मौजूद हैं। और इस स्थान पर आप देखें कि ग्रेनाइट के ताबूतों वाले स्मारक भी देखने को मिलेंगे और इस स्थान को नवपाषाण कालीन स्मारकों के अत्यंत मूल्यांकन मूल्यवान संग्रह के कारण विश्व विरासत स्थल की मान्यता के लिए प्रस्तावित किया गया था। और फिर आप देखेंगे मराठा सैन्य वास्तुकला, ये महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। महाराष्ट्र में सत्रहवीं शताब्दी के मराठा राजा छत्रपति शिवाजी के समय के बारह किले, इसमें आप एक देख सकते हैं शिवनेरी, रायगढ़, तोरण, राजगढ़, सलहे, मुल्हेर, पन्हाला, प्रतापगढ़, लोहागढ़, सिंधुदुर्ग, पदमदुर्ग, विजयदुर्ग, कोलाबा, ये सभी शामिल हैं। एक किले आप देखेंगे रॉक कट सुविधाओं सुविधाओं पहाड़ियों और ढलानों पर पर्वतों में परिधि की दीवारों के निर्माण, मंदिरों, महलों, बाजारों, आवासीय क्षेत्रों, मध्ययुगीन वास्तुकला के लगभग हर रूप में सहित वास्तुकला के विभिन्न रूप में नई अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। ठीक है, ये आप देख भी सकते हैं। एक आप देखेंगे नर्मदा घाटी में भेड़ा घाट और लमेता घाट जबलपुर मध्य प्रदेश में, यानी कि छह स्थलों में आप देखेंगे दो मध्य प्रदेश के शामिल किए गए हैं। भेड़ाघाट जिसे भारत का ग्रैंड कैन्यन कहा जाता है, ये आपको जबलपुर जिले के एक शहर में देखने को मिलेगा। और नर्मदा नदी के दोनों ओर संगमरमर की सौ फीट ऊंची चट्टानें उनके उनके विभिन्न रूप भेड़ाघाट की खासियत है। और आप में से अगर मध्य प्रदेश के हैं तो आप लोग कई लोग यहाँ गए भी होंगे, जाते रहते होंगे। नर्मदा घाटी में विशेष रूप से जबलपुर के भेड़ाघाट, लमेता घाट क्षेत्र में डायनासोर के कई जीवाश्म भी पाए गए हैं। और नर्मदा नदी संग संगमरमर की चट्टानों से होकर गुजरती सक्रिय होती जाती है और अंत में एक झरने के रूप में नीचे गिरती है और इसका नाम क्या है? धुआंधार जलप्रपात। ठीक है, फिर आप देखेंगे कांचीपुरम के मंदिर, ये आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। कांचीपुरम अपनी आध्यात्मिकता, शांति और रेशम के लिए जाना जाता है और ये वेगावती नदी के तट पर स्थित है। और इस ऐतिहासिक शहर में कभी एक हज़ार मंदिर थे, जिनमें से अब देखेंगे आप लोग 126, 108 आपके शैव और 18 वैष्णव धर्म से संबंधित हैं। और इसे पल्लव राजवंश ने छठवीं से सातवीं शताब्दी के बीच अपनी राजधानी बनाया था। और ये मंदिर द्रविड़ शैलियों का एक अच्छा उदाहरण है। मंदिरों की एक याद रखिए शैलियाँ होती हैं द्रविड़, ठीक है, वो उसी का अच्छा उदाहरण भी है। तो इन सभी छह स्थलों को आप लोग याद रखिए, इनसे आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेगा, क्योंकि करंट से आप लोग देखते हैं इस तरह के क्वेश्चंस नॉर्मल आते रहते हैं कई बार, ठीक है।